पूटिटी प्लेट फरम होट स्टार्ट पर मासूम रिलीज हो चुकी है अब देखते हैं सीरीज को फैंस का कितना प्यार मिलता है आई आपको मासूम का रिव्यू बताते हैं ये वेब सीरीज कैसी है आपको देखनी चाहिए या नहीं मासुम की कहानी बाप बेटी की रिष्टे के इट गिट तूंती है इस फैमिले ड्रामा में आपको वो कुछ नहीं देखने को मिले का जो एक समाने परिवार में होता है गुणवत उपासना सिंग पैरलाइजड है उसका पती बरलाज बोमन इरानी डोक्टर है और खुद का नर्सी होम चलाता है दोनों के तीन बच्चे है छोटी बेटी सना समारती जो दिल्ली में नोफरी करती है बड़ी बेटी टीचर है एक दिन अचानक गुणवत वैट से गिर जाती है और सिर्प गहरी चोट लग जाती है और उसकी मोट हो जाती है सना इस हथसे का कसूरवार पिता को मानती है उसे लगता है कि पिता को मर हुआ है कहानी में बेटी मा के कुन का पता लगा थे इसी बात को लेकर कहानी आगे बढ़ती है बोमन एराणी जैसे मंझी और अकलाका अपने किर्दार के संद्धूरा नया करते हैं पूरी सीरीज में अपने किर्दार की जरूरत के मतबख बोड़ी लेंगवेज और चैरे के हाओ बाओ के बड़िया काम किया है बात करें बलराज की बड़ी बेटी संजना के किर्दार की तो इसे मंजरी फंडनीस ने निबाया है वह भी इस पंजाबी महिला के किर्दार में फिट पेटती है मासुम का क्रियेशन गुर्मीट सिंग ने किया है लेकन सतकाम तरपाट्य और डारेक्शन महिल दिसाई ने किया है महिल और गुर्मीट की जुबलबंदी मिर्जपूर जैसे क्राइम वेश्रीज में हम देख चुके हैं मासुम का मूल ही सस्पेंस और ठ्रिलर है छह एपिसोड आपको यह सस्पेंस और ठ्रिलर आप खीषता ले जाएगा इससे आप निराश नहीं होंगे आप भी सना की तरह यह जानना चाहेंगे कि आखिर काकी कौन है क्या वाकई में पिता ने मा का कुन कि अगर ऐसा है तो इस खुसाल से दिखने वाले घर में ऐसा क्या था कि अचानक कतल हो गया ऐसे डेरो सवाल है जो आपको इन 6 एपिसोड देखने के लिए विचलित करेंगी अच्छी बात यह कि इस सीरीज के एपिसोड ज्यादा लंबे और बोजिल नहीं है 30-40 मिट के एपिसोड में निर्दे सकने कानी को पिरोया है इस फैमिली ड्रामा में अगर थोड़ी कसावत और पंजाब जैसे प्रेस्ट पर इस सीरीज को बनाए गया उसे और बारिकी से कसना चाहिए था बगकी वन टाइम वाच के लिए आप इस सीरीज का लूप तो उठा सकते हैं